हम बात करने वाले हैं फाउंडेशन के, rcc foundation के बारे में। कौन सा फाउंडेशन जो है कहाँ पे यूज़ करना है, कौन से फाउंडेशन की मीन्स कब ज़रूरत होती है, किस कंडीशन में आ, कौन सा फाउंडेशन आप हमें economical होता है यूज़ करना, तो आज जानेंगे वो फाउंडेशन के बारे में। तो सब में पहले मैंने फाउंडेशन रखा है, ये तीन टाइप के फाउंडेशन मैंने रखा है जो जनरली यूज़ होता है। आपने स्मॉल स्ट्रक्चर के अंदर या फिर लाइट वेट स्ट्रक्चर के अंदर ये देखा होगा। सिंपल सिंपल footing जो एक स्टेप में रहती है, इसे pad footing भी बोलते हैं। दूसरी है स्लोप footing. ये स्लोप footing जो है इसे ज़्यादातर ट्रेपेजॉइडल footing भी बोलते हैं या स्लोप footing भी बोलते हैं। ओके, ये स्टेप footing ये जो है स्टेप में रहती है। तो ये तीनों भी जो है हम एक ही चीज़ में यूज़ करते हैं। मीन्स यहाँ पे जो है मेन फैक्टर यहाँ पे शेयर फोर्स होता है। ओके, तो शेयर फोर्स, अब आपके स्ट्रक्चर के अंदर शेयर फोर्स कम है, तो शेयर फोर्स कम है तो हम हमारा काम ये सिंपल footing में या pad footing में हो जाता है। ओके, ये दोनों के अंदर पास हो जाते हैं, one way two way shear में। यहाँ पे आपका स्ट्रक्चर में जो लोड आ रहा है सुपर स्ट्रक्चर का, वो लोड जो है कम है, आपका जो स्ट्राटा है वो हार्ड है एकदम, तो आपका जो है सिंपल footing के अंदर pad footing के अंदर काम हो जाता है। ओके, दूसरी चीज़ आती है स्लोप footing. आपके footing में जो है शेयर कम है, लेकिन थोड़ा सा मीन ज़्यादा मोमेंट नहीं, थोड़ा सा मोमेंट ज़्यादा है, तो आप जो है स्लोप footing में जा सकते हैं। या फिर एक दूसरी चीज़ ऐसी कर सकते हैं, या आपका जो है थोड़ा शेयर ज़्यादा आ रहा है तो आप स्लोप footing में भी जा सकते हैं। ओके, यहाँ पे जो है ये स्लोप होने की वजह से, जैसा कि आपके स्ट्रक्चर में जो है ज़्यादा डेप्थ आ रही है, तो ये आप स्लोप में जाके इसे चेक कर सकते हैं। तीसरा आता है स्टेप footing. आप में आपके स्ट्रक्चर में बहुत ही ज़्यादा हेवी शेयर फोर्स जनरेट हो रहा है, मैं मोमेंट की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे सिर्फ शेयर फोर्स की बात हो रही है। तो यहाँ पे आपके स्ट्रक्चर में shear force, maximum shear force आ रहा है, तो आप जो है स्टेप footing में, हम जो है स्टेप footing प्रीफर करते हैं economical consideration में। ओके, ये economical बन जाता है। तो ये तीनों भी जो है economical ही है, लेकिन इसके पर्पस के हिसाब से, इसके यूज़ के हिसाब से आपके स्ट्रक्चर में शेयर फोर्स बहुत ज़्यादा आ रहा है तो आपको ये स्टेप footing economical रहेगा। ओके, सिंपल footing आपके स्ट्रक्चर में कम शेयर आ रहा है तो आपको सिंपल footing ही economical रहेगा। तो ये अकॉर्डिंग टू फोर्सेस ये economical रहता है। ओके, दूसरी चीज़ ये साइट साइट में कि ऐसा यूज होता है स्टेप footing. ओके, तीसरा जो है strap footing, ये दूसरे टाइप का होता है। ये strap footing में क्या होता है, अब एक कंसिडरेशन इसका ऐसा है कि आपके स्ट्रक्चर में बाउंड्री है, एक कॉलम को बाउंड्री लग रही है तो आपको कॉलम को इसेंट्रिक ही लेना पड़ेगा आपको। एक कॉलम इसेंट्रिक है, दूसरा कॉलम कॉन्सेंट्रिक है, तो वो दो, दोनों को जो है strap S T R A P strap footing के ज़रिए, स्ट्रैप बीम के ज़रिए हम उसको कनेक्ट कर देंगे। तो ये जो हो जाता है स्ट्रैप। अब मैंने यहाँ पे एक टर्म लिखा है, जैसा ऊपर लिखा था शेयर फोर्स, यहाँ पे लिखा हुआ बेंडिंग मोमेंट। अब यहाँ पे एक चीज़ आती है, एक कॉलम जो है बाउंड्री पे और एक कॉलम जो है अंदर की साइड में है, तब यूज़ कर सकते हैं इसे। दूसरी कंडीशन आती है आपके स्ट्रक्चर में, आपके कॉलम में मोमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है। ओके, footing में जो है आपका मोमेंट बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो आप जो है strap footing ही आपको economical रहेगा। स्ट्रैप बीम क्या, स्ट्रैप बीम का पर्पस क्या है, यह आप जनरली समझ सकते हैं जब आप अपनी बीम को देखेंगे। ओके, बीम जो है हम जनरली डिजाइन करते हैं बेंडिंग मोमेंट के लिए, तो यहाँ पे सेम पर्पस है बीम का। यहाँ पे जो है बीम क्या करता है, जो मोमेंट्स आ रहे हैं, हेवी मोमेंट्स आ रहे हैं, उसे ट्रांसफर कर लेता है। तो हमें जो है footing को बीम footing को जो है बेंडिंग मोमेंट के लिए डिज़ाइन नहीं करना पड़ता है। ये मीन्स ये जो footing आ रहे हैं ये बेंडिंग मोमेंट के लिए डिज़ाइन नहीं होंगे, ये शेयर फोर्स के लिए, ओनली शेयर फोर्स के लिए डिज़ाइन हो जाएंगे, और जो मोमेंट आ रहा है वो ये बीम कैरी कर लेगा। तो ये स्ट्रैप बीम, ओके, ये strap footing इसे जनरली बोलते हैं strap foundation. Strap foundation का पर्पस यही है कि वो वहाँ पे हेवी मोमेंट्स आते हैं तो हेवी मोमेंट्स को ट्रांसफ़र करने के लिए हम ये यूज़ करते हैं। होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होंगी। ये भी economical है, पर कब, जब मतलब आपके फाउंडेशन में footing के अंदर हेवी मोमेंट आ रहे हैं, तब ये चीज़ जो है, ये फाउंडेशन जो है वो economical हो जाता है। ओके, क्योंकि ये आपके मोमेंट्स को कैरी करके दे रहा है।
ये देखिए, ये एक एक सिंपल सी चीज़ है, difference between strip and strap. एक होता है स्ट्रिप, स्ट्रिप के मायने होता है एक लगातार, और स्ट्रैप के मायने ही होता है डिवाइड कर लेता है वो। अब स्ट्रैप जो है ये एक footing है, ये एक footing है, ये दोनों footing को कनेक्ट कर लेता है एक बीम के जरिए, तो ये स्ट्रैप बीम हो गई। लेकिन स्ट्रिप बोले तो वो एक मतलब पूरे डायरेक्शन में सेम रहेगा, मतलब एक footing रहेंगी और वो footing को जो है पूरा एक कॉलम रहेगा, तो उसे स्ट्रिप बोलेंगे हम। होप ये चीज़ आपको समझ में आ आ गई होंगी स्ट्रिप और स्ट्रैप में। तो हमारा जो मेन मकसद है वो स्ट्रैप्स को समझना है। और लास्ट और आखिरी चीज़ जो है pile foundation और raft foundation. Raft foundation या मैट फाउंडेशन भी बोलते हैं उसे। यहाँ पे जो है एसबीसी जो pile foundation या raft foundation हम कब यूज़ करेंगे, अकॉर्डिंग टू एसबीसी। जैसा हम ऊपर देख रहे थे शेयर फोर्स बेंडिंग मोमेंट की वजह से हम कौन से कौन से फाउंडेशन यूज़ कर रहे हैं, वैसा ही आप वहाँ पे जो है कंडीशन वहाँ पे फिक्स थी कि जो हमें स्ट्राटा मिल रहा था वो हार्ड स्ट्राटा मिल रहा था। अब जो है स्ट्राटा की कंडीशन, स्ट्रेटा की स्ट्राटा की कंडीशन चेंज हो रही है, कभी सॉफ्ट मिल रहा है, कभी मीडियम मिल रहा है, तो हम ये दो फाउंडेशन में प्रीफर करते हैं। ओके, तो ये दोनों मैट और raft foundation और pile foundation कब प्रीफर करते हैं? अब आपके फाउंडेशन में ब्लैक कॉटन सॉइल है, पूरे जो है मीन्स आपके पूरे नीचे जो है ये ये समझो ये फाउंडेशन, ये फाउंडेशन की जो नीचे पूरा जो स्ट्राटा है या फिर पूरी सॉइल जो है वो एक ही कंडीशन में है या एक ही डेंसिटी की है, तो आप जो है raft foundation प्रीफर कर सकते हैं। और pile foundation का प्रीफर कर सकते हैं, आपके नीचे का स्ट्राट सॉइल जो है वो डिफरेंट है और जो हार्ड स्ट्राटा है वो एकदम नीचे है, जैसा दो मीटर पाँच मीटर पे चार मीटर पे ऐसा आपका हार्ड स्ट्राटा है। तो देखिए यहाँ पे आपको पहले जो है लो लो डेंसिटी वाली सॉइल मिल रही है, फिर उसके बाद मीडियम डेंसिटी वाली, फिर हाई डेंसिटी वाली सॉइल मिल रही है। तो आपको प्रीफर करेंगे ये pile foundation. Okay, according to condition यहाँ पे दोनों भी economical है, लेकिन वो यूज़ कौन सा है, आपके स्ट्रक्चर को स्ट्रेंथनिंग कौन देगा, तो उसके हिसाब से वो प्रीफर होता है और वही आपका फाउंडेशन economical होता है। तो होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि कौन सा फाउंडेशन कब यूज़ करना है और कौन सा फाउंडेशन कब economical रहता है।
तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय। प्लीज़ तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।